कौन सा Actor है जो पकिस्तान में बैन है? tseries में टी का मतलब क्या होता है? चूहे चीज़ों को कुतरते ही क्यों है? क्या ये सब बात आप जानना चाहते हैं?
अरे हाँ भाई हाँ।
तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। फैक्ट नंबर टेन दोस्तों, हम जब भी पढ़ने जाते हैं तो हमें नींद आती है।
बात तो सही है।
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारा ब्रेन रिवर्स सिस्टम पर काम करता है। भी कोई एक्साइटिंग चीज़ करने जाते हैं तो हमारे ब्रेन में डोपामिन नाम का केमिकल रिलीज़ होता है। लेकिन पढ़ाई करने में ना तो हमें कोई मज़ा आता है, हमें पढ़ाई करते समय नींद आती है। नंबर नाइन, जब भी बरसात होती है उसके बाद रेनबो निकलता है तो हमें बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन क्या आपको पता है कि रेनबो का असली शेप गोल होता है, लेकिन हमें ज़मीन से वो आधा ही दिखाई देता है। अगर हम ऊंचाई पे जाएँ या किसी एरोप्लेन से उसको हम देखें तो वो हमें गोल दिखाई देगा।
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
नंबर एट tseries में टी का मतलब त्रिशूल होता है। दरअसल tseries शुरू करने वाले गुलशन कुमार थे। भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त थे और त्रिशूल भगवान शिव का अस्त्र है। इसी से प्रेरित होकर उन्होंने कंपनी का नाम tseries रखा।
अच्छा।
फैक्ट नंबर सेवन दोस्तों जब भी रोड पे ट्रैफ़िक होता है तो हम हॉर्न बजाते हैं। आसमान में तो कोई ट्रैफ़िक भी नहीं होता, फिर एरोप्लेन में हॉर्न क्यों होता है? दरअसल ये हॉर्न किसी पक्षी या ट्रैफ़िक को हटाने के लिए नहीं, बल्कि एक इमरजेंसी हॉर्न की तरह काम किया जाता है। जब भी कोई इमरजेंसी होती है तो इस हॉर्न के दबाकर कंट्रोल रूम में बता दिया जाता है। नंबर सिक्स दोस्तों आपने पुलिस की वर्दी में ये रस्सी तो देखी होगी, लेकिन क्या आपने कभी सोचा इस रस्सी का काम क्या होता है? दरअसल ये रस्सी नहीं बल्कि एक सीटी होती है जो इमरजेंसी के दौरान उनकी सहायता के लिए काम आती है। फैक्ट नंबर फाइव दोस्तों आपने देखा होगा कि चूहे को कोई भी चीज़ मिले वो उसे कुतर ही देता है। वो उसे कुतरता इसलिए है क्योंकि उसके दांत बहुत जल्दी ही बढ़ जाते हैं। अगर वो किसी चीज़ को कुतरेगा नहीं तो उसके दांत बढ़ जाएँगे और उसकी मौत भी हो सकती है। किसी भी चीज़ को कुतरना उसका शौक नहीं बल्कि चूहे की मजबूरी है। फैक्ट नंबर फोर दोस्तों आपको तो पता ही है कि एरिया के मामले में रशिया सबसे बड़ा देश है। रशिया इतना बड़ा देश है कि इसके एक हिस्से में दिन होता है तो दूसरे हिस्से में रात होती है। नंबर थ्री दोस्तों सनी देओल एक ऐसे Actor हैं जो पकिस्तान में बैन है। दरअसल उनका बैन होने का कारण ये है, जैसे हीरो और बॉर्डर जैसी कई देशभक्ति की फ़िल्में की हैं, जिसमें पकिस्तान के खिलाफ कई भारी डायलॉग बोले गए हैं जो कि पकिस्तान को पसंद नहीं आए, तो उन्होंने सनी देओल में बैन लगा दिया। नंबर टू दोस्तों आपने देखा होगा कि बाइक का टोल टैक्स नहीं लिया जाता। इसकी वजह ये होती है कि वो कार और ट्रक के मुकाबले भारी नहीं होती और टोल टैक्स हमसे मेंटेनेंस के लिए लिया जाता है, लेकिन बाइक बहुत हल्की होती है, ज़्यादा दूर तक ट्रेवल भी नहीं करती, इसलिए इसका टोल टैक्स नहीं लिया जाता। फैक्ट नंबर वन दुनिया में हमने कई लोगों को worldrecord बनाते हुए सुना होगा, लेकिन आपको पता है कि छह साल के एक बच्चे ने एक worldrecord बनाया है। जी हाँ, गुजरात के Armol Talsania world youngest computer programmer हैं। इस एग्ज़ाम को बड़े बड़े इंजीनियर भी पास नहीं कर पाते, लेकिन इस एग्ज़ाम में इन्होंने हज़ार में से नौ सौ मार्क्स हासिल किए थे। यहाँ हमारे फैक्ट क्या होते हैं राहुल जी?
खत्म।